Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टेंथ ऑफ यहाँ पे अक्टूबर है, उसके लिए बेस्ट फाइव Intraday Trading के Stocks के लिस्ट, जिनके अंदर हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि एंट्री कहाँ पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो Intraday के Stocks हैं उनके ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है GICRE, General Insurance Corporation of India Limited. इसके अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक ये जो चैनल था उसका ब्रेकडाउन हुआ और यहाँ पे मार्केट की वजह से ये जो यहाँ पे एक रेंज बनी थी, काफी अच्छा सपोर्ट एरिया था, वो भी ब्रेकडाउन कर गया था, लेकिन वापस से उसी रेंज के अंदर वापस आ चुका है, रिकवरी हो चुकी है। तो यहाँ से फिर से इसके अंदर तेजी आ सकती है। तो 390 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा इसके अंदर। 394 पहला टारगेट बनेगा, 396 सेकंड टारगेट बनेगा एंड स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 387 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है eih Hotels, ठीक है। eih Hotels के अंदर हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपके सामने जो ये चैनल था उसका यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद में यहाँ पे एक से दो दिन ये वाला जो एरिया है जो कि रेजिस्टेंस एरिया है इसने बिताए हैं, पुल बैक लिया है और ये फिर से निकल चुका है। तो काफी अच्छी तेजी आपको देखने को मिलेगी। 408 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा, 412 एंड 416 ये दो टारगेट होंगे। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 405 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा सेकेंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है एक्साइड इंडस्ट्रीज, ठीक है। एक्साइड इंडस्ट्रीज के अंदर भी आप देखोगे तो काफी अच्छी मोमेंटम है वो आ चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो ट्रेंड लाइन है ये इसको बार बार में यहाँ पे सपोर्ट देती है। इस ट्रेंड लाइन के पास में आप देखोगे कि तो यहाँ पे ये नीचे आया था और ये जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे अपर साइड में है इसका ब्रेकआउट किया, रिटेस्टिंग की और फिर ये वापस से अपसाइड में निकल चुका है और वापस में अपसाइड के अंदर ये जो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस एरिया था इसको निकाल चुका है अपसाइड में। तो यहाँ पे अगर ये 522 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा, 528 पहला टारगेट बनेगा एंड 532 दूसरा टारगेट बनेगा। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 517 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है मोतीलाल ओसवाल।
motilal oswal के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे ये, यहाँ पे इसने क्या किया था, जो रेजिस्टेंस है इस ट्रेंड लाइन का, इसका ब्रेकआउट किया था, बार बार में इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे हल्का सा ब्रेकडाउन किया लेकिन रिजेक्शन मिल रहा था बार बार में, ठीक है। अब वापस से अपसाइड में सस्टेन कर चुका है, तो इसके अंदर ये एक तेजी है वो वापस से अपसाइड में आ सकती है। तो 790 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा, टारगेट होंगे 798 एंड यहाँ पे 805 के, ये दो टारगेट होंगे। स्टॉप लॉस आपको 784 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है नोसिल। नोसिल के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो एक यहाँ पे रेजिस्टेंस था उसका ब्रेकआउट हुआ, तो इसी रेजिस्टेंस के पास में ये बार बार में रजिस्ट सपोर्ट ले रहा था। नीचे यहाँ पे आया था, Intraday के अंदर दो बार आया था, सॉरी Intraday के अंदर नहीं, यहाँ पे ये दो बार नीचे आया था, लेकिन ये एक सपोर्ट एरिया है, इसी सपोर्ट एरिया में हम यहाँ पे बात करें तो इसने डबल बॉटम क्रिएट किया है और ये अपसाइड के अंदर स्टार्ट हो चुका है। तो ये डे हाई निकालेगा तो यहाँ तक तो इसको आना चाहिए। ये जो ये रेंज है स्विंग के लिए बोल रहा हूं मैं, ये Intraday के अंदर नहीं आएगा, स्विंग के अंदर तो यहाँ पे आ सकता है, तो यहाँ पे आएगा तो Intraday के अंदर भी इसको आना पड़ेगा। तो यहाँ पे 286 के ऊपर निकलता है तो आप एंट्री कीजिएगा, 288 ये दो यहाँ पे 288 एंड 290 के दो टारगेट होंगे, स्टॉप लॉस आपको 284 के ऊपर लगा के रखना है। तो इस वीडियो के अंदर हमने यहाँ पे बेस्ट फाइव Intraday Trading के Stocks के हैं वो डिस्कस किए हैं, उनके अंदर एंट्री टारगेट और स्टॉप लॉस क्या है ये सभी चीजें डिस्कस की हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.